जय श्री कृष्णा दोस्तों, B.S sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बहुत ही सरल और बहुत ही अचूक उपाय आपको बताने वाले हैं सुख शांति संपदा के लिए। अगर आप संतान सुख की इच्छा रखते हैं तो इस उपाय को आपको करते रहना चाहिए। दोस्तों, जब जीवन में बहुत ज़्यादा परेशानी चल रही होती है या घर में बहुत ज़्यादा कलेश, मन मुटाव ज़्यादा हो रहा है या फिर धन की बरकत नहीं हो पा रही है, तब भी आप इस उपाय को उस महीने के शुक्रवार के दिन या सोमवार के दिन इस उपाय को जरूर करें। दोस्तों, इस उपाय को आपको देखिए शुक्रवार या सोमवार के दिन ही करना है, लेकिन जब भी आपके जीवन में बहुत ज़्यादा दिक्कत परेशानी चल रही होती है या आपको संतान सुख नहीं मिल रहा होता है, तो ये फूल आपको जब भी मिल जाए तो शुक्रवार के दिन या फिर सोमवार के दिन आपको अवश्य शिवलिंग पर चढ़ाना चाहिए। दोस्तों, उस उपाय को जानने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहेंगे कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो सब्सक्राइब जरूर कर लें, बगल में बेल आइकन को ही प्रेस कर दें, जिससे जब भी मैं नई वीडियो डालती हूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। दोस्तों, इस उपाय को आपको देखिए शुक्रवार या सोमवार के दिन करना है और इस उपाय को करने के लिए आपको एक आंकड़े का फूल लेना है जिसे मदार कहा जाता है। अगर आपके घर में ग्रह क्लेश बहुत ज़्यादा रहता है, धन संपदा की मतलब बरकत नहीं हो रही है या फिर आपके जीवन में बहुत ज़्यादा दिक्कतें चल रही है, तो आपको आंकड़े का जो पर्पल कलर का जो फूल होता है वो लेना है। अगर आप संतान सुख की इच्छा रखते हैं तो आपको सफ़ेद रंग का जो आंकड़े का फूल होता है वो लेना है। दोस्तों, जो आंकड़े का फूल होता है या आंकड़े का जो वृक्ष होता है वो गणेश जी का स्वरूप माना जाता है, क्यों क्योंकि गणेश जी ने स्वयं वरदान दिया था कि इस वृक्ष में मेरा साक्षात वास होगा। दोस्तों, इसीलिए भगवान शंकर को आंकड़े का वृक्ष बहुत ही प्रिय माना जाता है। तो आज की वीडियो में हम आंकड़े के फूल का ही आपको बहुत ही सरल और बहुत ही अचूक उपाय बताने वाले हैं। दोस्तों, आपको एक आंकड़े का फूल लेना है, आप चाहे तो पर्पल वाला चाहे आप सफ़ेद वाला, क्योंकि सफ़ेद वाला बहुत कम मिलता है तो आप जो पर्पल कलर का फूल आता है उसको भी ले सकते हैं। साथ ही आपको लेना है एक स्टील के लोटे में कच्चा दूध लेना है। अगर आप दूसरा लोटा भी ले जा सकते हैं तो एक लोटा शुद्ध जल अपने ही घर का लेके जाएं, नहीं तो आप मंदिर से भी ले सकते हैं और मंदिर के दान पात्र में मतलब कुछ दक्षिणा अवश्य ही मतलब दान कर दे। दोस्तों, आपको सबसे पहले जो भी आपके जीवन में परेशानी चल रही है उस फूल को अपने हाथ में रखकर आपकी जो भी इच्छा है, जो भी परेशानी है उसको बोलकर आपको शिवलिंग पर जो सर्प का चिन्ह बना होता है अशोक सुंदरी का, माता अशोक सुंदरी पर आपको वो फूल चढ़ा देना है। उस फूल को चढ़ाने के बाद आपको उस फूल को उठाकर शिवलिंग पर चढ़ा देना है, यानी आपको अपनी इच्छा बोलनी है और अशोक सुंदरी पर वो फूल चढ़ा देना है। वहां पर उनको स्पर्श करने के बाद आपको वो शिवलिंग पर चढ़ा देना है।
अगर आपको सफ़ेद रंग का आंकड़े का फूल मिल जाता है और आपको संतान सुख की प्राप्ति नहीं हो पा रही है, तब भी आप मतलब इसी तरह से संतान सुख के लिए प्रार्थना करें। माता अशोक सुंदरी पर इस फूल को चढ़ाकर आपको शिवलिंग पर चढ़ा देना है। दोस्तों, ऊपर से आपको अगर आप शुक्रवार के दिन कर रहे हैं तो देखिए शुक्रेश्वर महादेव का नाम लेते हुए वो कच्चा दूध आपको शिवलिंग पर चढ़ा देना है। अगर आप सोमवार को कर रहे हैं तो सोमेश्वर महादेव का नाम लेकर आपको वो दूध चढ़ा देना है और उसके बाद ऐसे ही शुक्रेश्वर महादेव का नाम लेते हुए एक लोटा जल चढ़ा दे। अगर सोमवार के दिन कर रहे हैं तो सोमेश्वर महादेव का नाम लेकर एक लोटा जल, यानी पहले आपको दूध अर्पित करना है और उसके बाद आपको एक लोटा जल मतलब शिवलिंग पर चढ़ा देना है। दोस्तों, ये है तो छोटा सा उपाय, लेकिन जब भी आपके जीवन में बहुत ज़्यादा दिक्कतें, परेशानी चल रही होती है, सुख शांति नहीं होती, घर में बहुत ज़्यादा ग्रह कलेश रहता है, धन की बरकत नहीं होती है, तब भी आप उस महीने के शुक्रवार या सोमवार के दिन इस उपाय को कर सकते हैं। अगर आप संतान सुख की इच्छा रखते हैं तो आप कोशिश करें कि आंकड़े का जो सफ़ेद वाला फूल होता है, अगर वो मिल जाए तो बहुत ही श्रेष्ठ है, निश्चित ही आपको संतान सुख की प्राप्ति होगी। दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक शेयर जरूर करें और कमेंट बॉक्स में हर हर महादेव अवश्य लिखें। आप सभी को जय श्री कृष्णा।